To my channel in Kanooni Keeda. और यहाँ पर आप सभी के लिए मैं लेकर आया हूँ न्यू टॉपिक जो MCQ होने वाला है। और साथ में इसके पहले जो मैंने दो वीडियो अपलोड किया है, that means जो प्रीवियस एविडेंस एक्ट और एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के ऊपर जो भी MCQ question मैंने करवाया है ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन के लिए, वो सारे वीडियोस आपको हमारे चैनल के ऊपर मिल जाएंगे, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। साथ में उसका लिंक आपको लास्ट तक देखिए, इस वीडियो को लास्ट तक उस वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा आपको। और साथ में इस वीडियो में हम करने वाले हैं PIL, that means public interest litigation, आप सभी का सिलेबस में दिया हुआ है ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन में। तो यहाँ पर आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट MCQ जो है PIL से रिलेटेड, वो आप सभी को मैं करवाऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी का। और हाँ, अगर आपने अभी तक Kanooni keeda को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं यहाँ पर
ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन और जो टॉपिक होगा आज का पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, इसमें इंपॉर्टेंट MCQ हम सब करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं पहला नंबर क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन नंबर है, in which of the following case Supreme Court gave direction to end child labour. तो कौन सा यहाँ पर केस है जिसमें चाइल्ड लेबर एंड का, अ, समाप्त किया गया था? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बंधुआ, Bandhua Mukti Morcha versus Union of India, option C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है, in which court PIL can be filed. तो कौन से कोर्ट में PIL file होता है? तो यहाँ पर high court and supreme court, that means option C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, both A and B. Next question number, question number three है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, in which country did the concept of public interest litigation originated. तो ये कौन सा कंट्री के द्वारा कंसेप्ट लाया गया था? तो यूएसए हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, United State of America. Next question number four है, which is father sorry who is father of public interest litigation in India. Correct answer हो जाएगा option A, justice P N Bhagwati. Next question number five है, in which case PIL was defined by the Indian judiciary. तो कौन से PIL के द्वारा यहाँ पर डिफाइन किया गया था इंडियन, that means कौन से केस में, वो यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा S P Gupta versus Union of India, option B. Next question number six है, under which article public interest litigation is filed in the Supreme Court of India. तो यहाँ पर कौन से आर्टिकल के तहत में PIL file होता है सुप्रीम कोर्ट में? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा article thirty two of the constitution of India, option A. Next question number seven है, under which article public interest litigation is filed in the high court of India. तो हाई कोर्ट ऑफ इंडिया में जो फाइल किया जाता है वो article two two six of the constitution of India, that means option B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट एट है, can public interest litigation filed in district court. तो यहाँ पर PIL जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में फाइल हो सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा नो, तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट यहाँ जो हमारे पास है इंपॉर्टेंट लैंडमार्क केसेस है जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन से रिलेटेड है। यहाँ पर जो भी मैं यहाँ आप सभी को बताऊँगा केसेस, ये सारे इंपॉर्टेंट होंगे लैंडमार्क केसेस पीआईएल से रिलेटेड। और इसके अलावा बहुत सारे केसेस हैं जो रिसेंट में हुआ है या फिर और भी केसेस है, वो सारे आपको देख लेना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर पहला केस है people People's Union for Democratic Rights and others versus Union of India and others. Second है Kharak Singh versus State of UP. Third है थर्ड है यहाँ पर Centre for Public Interest Litigation versus Union of India and another's. Fourth है State of MP versus Narmada Bachao Andolan. और लास्ट यहाँ पे है Manohar Lal Sharma versus Principal of Secretary. Next next हमारे पास है R K Garg versus Union of India, Bandhua Mukti Morcha versus Union of India. Next Mohammad Haroon versus Union of India. Next Ajay Bansal versus Union of India. Next Sheila Barse versus the State of Maharashtra. Next Shri Sachchidananda Pandey and other and another versus the State of West Bengal and others. Next Sunil Batra versus Delhi administration. इसके अलावा हमारे पास है Hussain Nara Khatoon and others versus Home Secretary State of Bihar. Next M C Mehta versus Union of India. Next Olga Teris versus Bombay Municipal Corporation. Next Harshad J Pabari versus the State of Gujarat. Next Paramananda Katra versus Union of India. Next Fertiliser Corporation Kamgar versus Union of India. Next Khatri versus the State of Bihar. तो ये सब जितने मैंने आपको लैंडमार्क केसेस ये सब है इंपॉर्टेंट पीआईएल से रिलेटेड, और इसके अलावा और भी केसेस है। और हाँ, यहाँ पर जो भी मैंने केस यहाँ पर बताया है आपको, इसका थोड़ा सा ब्रीफ आपको देख लेना है ताकि पता चल पाए आप सभी को कि जो केसेस यहाँ पर है वो किससे रिलेटेड है, क्या केस में हुआ था। तो थोड़ा सा आप एक बार इसका समरी भी पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। और क्योंकि पीआईएल से रिलेटेड एक क्वेश्चन तो आता ही है जो केसेस में हो, केसेस से रिलेटेड, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर, तो यहाँ पर क्वेश्चन से पहले एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है आप सभी के लिए, ये है कि पीआईएल होता क्या है और क्या है, इसके बारे में डिटेल्स में इंपॉर्टेंट पॉइंट हम जान लेंगे। तो यहाँ पर जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन ये रेफर करता है litigation undertaken to secure public interest and demonstrates the availability of justice to social disadvantage parties. PIL was introduced by Justice P N Bhagwati in 1985। इस यहाँ पर जो पीआईएल है वो जुडिशरी में फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस जो किया गया था वो जस्टिस पी एन भगवती 1985 में किया गया था इनके द्वारा। PIL is a relaxation on the traditional rule of locus standi, और ये किस पे रिलैक्स करता है, लोकस स्टैंडी के ऊपर। Before 1979 the Supreme Court The Supreme Court of India and the judiciary entertained litigation only from parties affected directly or indirectly by the defendants. That means यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो 1979 के पहले जो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया थी उसमें क्या होता था, जुडिशरी जो है वहाँ पर जो भी लिटिगेशन आते थे पार्टीज़ के द्वारा डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिफेंडेंट के द्वारा, वहाँ पर वही चीज़ को डिसाइड किया जाता था। लेकिन जब से पीआईएल आया तब से पीआईएल के थ्रू यहाँ पर पब्लिक इंटरेस्ट, यहाँ पर आपको मैंने ऊपर में बताया ना सिक्योर पब्लिक इंटरेस्ट, तो इसके तहत में ये भी पीआईएल होता है फाइल, ठीक है। और इसके अलावा जो है it can be filed in the both Supreme Court and the High Court but strictly for public interest only. That means ये हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में दोनों जगह फाइल होगा, लेकिन यहाँ पर सिर्फ पब्लिक इंटरेस्ट के लिए होना चाहिए। अब इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है वो देख लेते हैं। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर PIL gives a wider description to the right to the equality, life and personality which is guaranteed under part 3 of the Indian Constitution. It means जो पीआईएल है वो इसका एक डिस्क्रिप्शन जो है काफ़ी ज़्यादा वाइडर है और इसके तहत में right to equality, life, personality, ये सब सारे जो गारंटेड किया गया है पार्ट 3 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, वो सब सारे को यहाँ पर इससे प्रोटेक्ट का कह सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकता है। PIL also function as an effective instrument, है ना, इफेक्टिव इंस्ट्रूमेंट है ये जिससे चेंज करता है सोसाइटी और सोशल वेलफेयर को लेकर, ठीक है। Through PIL any public or person can seek remedy on behalf of the oppressed class by introducing a PIL. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये मैंने थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया पीआईएल के बारे में ताकि आप सभी को जो इंपॉर्टेंट लैंडमार्क केसेस है वो पता चल सके, और इसके अलावा पीआईएल होता क्या है वो भी मैंने थोड़ा बता दिया। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं, एमसीक्यू। यहाँ पर है question number 9, which PIL case establish right to pollution free environment as a fundamental right. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा Subhash Kumar versus state of Bihar. Next 10 question number है, which of the following public interest litigation case mandated 27% reservation for OBC. तो ये किस केस में हुआ था? तो इंदिरा साहनी केस में हुआ था। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट 11 है, which of the following PIL case made provision for separate lockups for women. That means यहाँ पीआईएल के तहत में किस प्रोविजन के तहत में यहाँ सेपरेट लॉकअप बनाया गया वुमेन के लिए? तो Sheila Warse versus state of Maharashtra, option C यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट 12 क्वेश्चन नंबर है, which of the following scam was unearthed by the public interest litigation. तो कौन सा स्कैम है जो पीआईएल के थ्रू नहीं सुना गया था? तो टू जी स्कैम होगा, option B. Next question number 13 है, in which of the following cases a public interest litigation was filed against Ganga water pollution. तो किस केस में हुआ था ये? M C Mehta versus Union of India, option A. Next 14 है, which of the following case relaxed the rule of locus standi. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा bar council of Maharashtra versus M B Dabholkar, option C. Next 15, Indian judiciary introduce the concept of PIL in which of the following case. तो S P Gupta versus Union of India, option C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 16 क्वेश्चन नंबर है, PIL in Supreme Court can be filed under which article of the Constitution. तो आर्टिकल 32 है, आर्टिकल 32 के तहत में आर्टिकल 32 के तहत में यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट में है फाइल किया जाता है पीआईएल, ठीक है। तो आप जब भी PIL that means public interest litigation का नाम सुनो और सुप्रीम कोर्ट में जब भी ये फाइल होगा तो ये इसमें आर्टिकल 32 के तहत में ही फाइल होता है। नेक्स्ट 17 है, interpretation of which of the following article has give gives rise to environmental PIL in India. तो आर्टिकल 21 के तहत में यहाँ पर इन्वायरमेंटल के बारे में बात होता है, तो ऑप्शन सी यहाँ, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 18, public interest litigation में बी लिंक्ड विथ, तो पीआईएल जो लिंक है वो किसके साथ लिंक है, तो जुडिशियल लॉ के साथ में लिंक है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 है, the system of public interest litigation has been introduce in India. तो ये इंट्रोड्यूस हुआ था किसके थ्रू, तो through constitutional amendment, option A यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 है, 20 हमारे पास consider the following statement and choose the correct answer from the codes given below. Public interest litigation intends to, intends यानी कहाँ कहाँ ये इंटेंट कर रहा है वो बताना है। तो पहला ऑप्शन है रिड्रेस पब्लिक इंजरी, सेकेंड है इन्फोर्स पब्लिक ड्यूटी, थर्ड है protect diffused rights and four है reprimand the law enforcing agency. तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा option 2 3 4, that means 2 3 4 यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Next, public interest litigation is relaxation of which of the following requirements. Correct answer हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी, लोकस स्टैंडी। तो ये मैंने बताया था ना आपको, ये जो लोकस स्टैंडी के ऊपर रिलैक्सेशन होता है PIL. Next, which of the following is not a case of public interest litigation. तो इनमें से कौन सा जो है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का केस नहीं है, तो यहाँ पर Kesavananda Bharati versus state of Kerala AIR 1973 जो है वो केस पीआईएल से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। Next, who can move PIL in high court and supreme court. तो किसके द्वारा ये मूव किया जाता है हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में, तो एनी पब्लिक स्पिरिटेड पर्सन हो जाएगा, एनजीओ और एसोसिएशन विद पब्लिक स्पिरिट हो जाएगा, and C group of public spirited person who have no personal interest. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, public interest litigation can be filed under. तो पब्लिक इंटरेस्ट जो पीआईएल है वो फाइल किया जाता है, वो किसके तहत में फाइल किया जाता है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, that means option A and B. तो ऑप्शन ए क्या है, article 226 of constitution and 32 of constitution, and B है under section 133 of CrPC. तो ये दोनों के तहत में जो है फाइल किया जा सकता है PIL. Next, supreme court in a PIL known as Kamalnath case evolved. तो यहाँ पर जो पीआईएल जाना जाता है वो कमलनाथ केस से रिलेटेड है, वो किस में होता है, तो public public trust doctrine, option B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा जो जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PIL is criticised on the ground of. तो पीआईएल जो क्रिटिसाइज होता है वो किस ग्राउंड पे क्रिटिसाइज होता है, तो प्राइवेट मोटिव्स हो जाएगा, पॉलिटिकल एंड्स हो जाएगा, trend tremendous increase in the litigation हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा आप सभी का, ऑल ऑफ द अबव यहाँ पर जो ये सारा सही है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the utility of public interest litigation. तो यहाँ पर utility of public interest litigation किसके बेसिस पे है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा option D, all of the above, that means liberalised locus standi, the proceeding are non adverse adversarial and procedural requirements are liberalised. तो यहाँ पर तीनों ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the petitioner a professor of political science who had done substantial research and deeply interested in ensuring proper implementation of the constitutional provision challenge the practice followed by the state of Bihar in repromulgating a number of ordinance without getting the approval of the legislature. The court held that the petitioner as a member of public has sufficient interest to maintain a petition under Article 32. This relates to the case of, तो ये किस केस से रिलेट करता है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा, D C Wadhwa versus state of Bihar AIR 1987। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये सारे जो क्वेश्चन मैंने करवाया आप सभी को, ये।
जो है Public Interest Litigation से रिलेटेड MCQ क्वेश्चन थे जो आप सभी के एग्ज़ाम में यहाँ से काफ़ी हेल्प मिलेगा। इसके अलावा जो भी यहाँ पर इम्पोर्टेंट और भी लैंडमार्क केसेस है या फिर जो केसेस है रिसेंट में, वो आप सभी को देख लेना है। और यहाँ पर जो भी मैंने करवाया है PIL से रिलेटेड क्वेश्चन, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके एग्ज़ाम में कई बार पूछे भी जा चुके हैं। और जो भी नेक्स्ट टॉपिक होगा, आप किस टॉपिक के ऊपर MCQ क्वेश्चन देखने चाहते हैं वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं, अपना फीडबैक दे सकते हैं। और किसी भी तरह का दिक्कत हो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और हाँ, आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप वीडियो देख रहे हैं कंप्लीट और वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और जितना हो सके शेयर भी करें। और साथ में चैनल पे बने रहने के लिए चैनल का कोई भी वीडियो लेने के लिए यहाँ पर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप सभी के पास नोटिफिकेशन जाए। और रिक्वेस्ट रहेगा कि आप इस वीडियो को शेयर भी करें और अपने, अ, जितने भी दोस्त यार हैं उनसे भी सब्सक्राइब करवाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। आ, और फीडबैक में आपको ज़रूर बताना है कमेंट सेक्शन में कि कौन सा टॉपिक के ऊपर आपका नेक्स्ट वीडियो देखना चाहते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thankyou so much for watching this video.